दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में भोजपूरी फिल्मों के सभी हीरो, सभी एक्टर के रियल हाइट यानि वास्तिविक सही लंबाई को जानेंगे तो चलिए जानते हैं लेकिन उससे पहले यदि आप लोगों में से किसी ने अगर अभी तक मेरी डूप चैनल प्रभास को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरी डूप चैनल प्रभास को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही चैनल के बेल एकन को प्रेस भी कर दें थाकि भोजपूरी फिल्म भोजपूरी एक्टर एक्टरेस से जुड़ी हर एक नई पुरानी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे ओक्यो फ्रेंड्स नंबर एक रिसब कस्यब उर्फ गोलु जी दोस्तों जो भोजपूरी फिल्मों में बाल कलाकारी करते करते आज भोजपूरी फिल्मों के सफल हिरो बन चुके हैं और रिसब कस्यब जी का रियल हाइट वास्तिविक सही लंबाई 6 फिट जी हां दोस्तों रिसब कस्यब जी 6 फिट लंबे हैं नंबर दो रवी किसंजी दोस्तों रवी किसंजी को कौन नहीं जानता ये भोजपूरी फिल्मों के साथ साथ बॉलिवूड साउथ और बेंगोली फिल्मों में भी काम कर चुके हैं और रवी किसंजी का रियल हाइट वास्तविक सही लंबाई है 5.10 इंच जी हां दोस्तों रवी किसन जी 5.10 इंच लंबे हैं नमबर 3 विराज भरजी दोस्तों भले ही विराज भरजी कम फिल्मे करते हैं लेकिन दर्सक विराज भरजी को बहुत पसंद करते हैं अत्याधिक पसंद करते हैं और विराज भरजी क रियल हाइट यानि वास्तविक सही लंबाई 5 फिट 10 इंच है जी हाँ दोस्तों विराट भर जी भी रवी किसन जी के जितना ही लंबे है नमबर चार प्रदी पांडे उर्फ चिंटू पांडे जी दोसों चिंटू पांडे जी को भोजपूरी फिल्मों में बहतरिन डायलोक् वास्तविक लंबाई सही लंबाई है 5 फिट 9 इंच जी हाँ फ्रेंट्स चिंटू पांडे जी 5 फिट 9 इंच लंबे है नमबर पांच प्रवेसलाल यादव जी दोस्तों प्रवेसलाल यादव जी भोजपूरी फिल्मों के हीरो होने के साथ साथ भोजपूरी फिल्मों के प्रवेशलालियादव जी का रियल हाइट वास्थविक लंबाई सहीं लंबाई पाँच फिट प्रवेश ही माझा नमबर चिए दोस्तों बोजबुरी फिल्मों के ही ओने के साथ साथ बोजबुरी गानों के गायक सिंगर इत और कलूजी का रियल हाइट यानि वास्त्विक लंबाई सही लंबाई 5 फीट 8 हिंज है जी हाँ दोस्तों प्रवेशलाल यादव जी और कल्लू जी का लंबाई बराबर है नमबर साथ रिते स्पांडे जी दोस्तों यूँ तो रिते स्पांडे जी को सभी भोजपूरी गानों के बहतरिन गायक के रूप में चांते हैं लेकिन रिते स्पांडे जी कई भोजपूरी हिट फिल्में देने के बाद अब रिते स्पांडे जी को सफल हिरो का दर्जा मिल चुका है और रितेस बांडे जी का रियल हाइट यानि वास्त विक सही लंबाई पांच फिट आठ इंच है नमबर आठ पावर इस्टार पवन सिंग जी दोस्तों पवन सिंग जी को भोजपुरी फिल्मों का पावर इस्टार और भोजपुरी गानों का किंग कहा जाता है और पवन सिंग जी का रियल हाइट यानि वास्तवीक सही लंबाई 5.5 फीट 7 इंच है ये भी कह सकते हैं कि पवन सिंग जी लगबग 5.8 इंच लंबे है नमबर 9 मनुझ दिवारी जी दोस्तों मनुझ दिवारी जी को भोचपुरी फिल्मों का और भोचपुरी गानों का भगवान कहा जाता है और मनुझ दिवारी जी का रियल हाइट वास्तवीक सही लंबाई 5.7 इंच है जी हां दोस्तों मनुझ दिवारी जी 5.7 इंच लंबे है नमबर 10 ट्रेंडिंग इस्टार खेसारी लालियादव जी दोस्तों खेसारी लालियादव जी को भोजपूरी फिल्मों और भोजपूरी गानों का ट्रेंडिंग सुपरिश्टार कहा जाता है क्योंकि सबसे अधिक और सबसे हीट फिल्में और गानें खेसारी लालियादव ज दोस्तों राकेश मिस्रा जी अपने फिल्मों से अधिक अपने गानों के लिए जाने जाते हैं और राकेश मिस्रा जी का रियल हाइट वास्त्विक सही लंबाई पांच फिट साथ इंज है जी हां दोस्तों राकेश मिस्रा जी भी खेसारी भाई जी के जितने लंबे है नमब लेकिन दर्सक प्रमूद्प्रे मी यादव जी भले ही हाले में फिलमें करना शुरूल के है। लेकिन दर्सक प्रमूद्प्रे मी यादव जी को पहले से ही उनके गानों को और उन्हें पसंद करते आ रहे हैं और प्रमोद प्रेमी यादव जी का रियल हाइट यानि वास्त्विक लंबाई सही लंबाई 5 फेट 5 इंच है जी हां दोस्तों प्रमोद प्रेमी यादव जी और गुंजन सिंग जी का हाइट सेम है बराबर है दोस्तों एक बात बोलू सफल सक्सेस और बड़ा आदमी बनने के लिए हाइट नहीं बलकि हुनर टैलेंट होने चाहिए यदि success होने के लिए बड़ा आद्मी बनने के लिए height जरूरी होती तो आज सचिन तेंदूलकर जी और आमिर खाण जी उस जगह पे नहीं होते जहां आज वे हैं फ्रेंड्स आप सबों को बता दूं कि सचिन तेंदुलकर जी और आमिर खान जी का पूरे वर्ल्ट पूरे दुनिया भर में दुनिया भर के लोग जानते हैं लेकिन हाइट कितने हैं दोनों की पांच फिट पांच इंच हाइट है इसलिए दोस्तों यदि आपके अंदर भी ह और टैलेंट है तो आप भी एक्टर क्रिकेटर बन सकते हैं और दोस्तों यदि आप सबों को ये वीडियो ये जानकारी पसंद आई हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक करें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ वाट्सप फिस्बुक ग्रूप में सेयर करें और हाँ चैनल क को सब्सक्राइब करना और साथ ही चैनल के वेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ठैंक्स मिलते हैं एक और नई वीडियो ले कर थपता के लिए गुडवी से स्पोर गुड़ लख